माइम के सैफ पठान के लाइबरेरी मुद्दे उठाने के बाद विधायक जितेन रवाड ने क्या कहा है देखिए यह वीडियो के जरीए मैं हूँ अफजर शेख और आप देख रहे हैं मुंबई टीवी आप सभी तक हमने खबर पहुचाई थी जिस खबर में जो लाइबरेरी और वेलफेर सोसाइटी उसकी मनजूरी 2017 में ही पास कर दी गई थी जिसके बाद मनजूरी के बाद भी जो है अब तक मुम्रा शेहर को जो है एक लाइबरेरी नहीं मिला जिसी मामलात को लेकर जो फईयाज अमध मुंबई अद्यक्ष वो मुम्रा आय थे और सागर सालूं के मुम्रा आयुक से मुलाकात की थी और कहा था कि अगर लाइबरेरी जल्दी नहीं मिली तो हम एक आंदोलन भी करेंगे इसी मामलात को देखते वे विधायक जितन्रवाद ने एक वीडियो साजा करते हूँ कि लाइबरेरी को लेकर के लोग यहां जा रहे है वहां जा रहे है और साती साथ कह रहे है कि इस जगा पर लायबरेरी दी गई है जिस जगा पर विदायक जितिन रहाट जिगा वीडियो आया उच जगे पर उन्होंने खड़े होकर बताया कि यह जगा लाइबरेरी की है दो करोर रुपया मन्पा ने मन्जूर किया है पचासी लाग रुपया अब तक जो है इस पूरे जो पाइलिंग होई है इसको लेकर खर्चा की गई है यानि 65 पाइलिंग में लगबग 85 लाग का अब तक खर्चा हो चुका है अब 2 करोर रुपय की और नीदी आई है और जल्दी मुम्रा शेयर को लाइबरेरी मिलेगी और फिर सहब पठान के ये जो तमाम बाते उन्होंने वीडियो के जरीए के आते हैं इन सब बातों को लेकर किस तरीके से जवाब और एक निशाना साधा है वो हम आपको दिखाते है 300 मुम्रा के बारे ने आता पता नहीं दाते है वो कहीं पे भी जाके बोल देते हैं कि ये इधर लाइबरेरी का प्लॉट है इधर इसका प्लॉट है इधर इसका प्लॉट है मैं जहां खड़ा हूँ यह लाइबरी का प्लॉट है और यह दिख रहा है यह दिख रहा है उसको बोलते हैं पाइल फाउंडेशन डालके हुआ उता करण रुपे लाएं हैं उसका टेंडर अभी अभी हुआ है शायद उसका वर्क और आजकल आट-दस दिन में मिल जाएगा यह देखो ठाने महानगरपाली का ठाना उतारा लाइबररी और वेलफेर सेंटर यह दोनों यहां पर बनने जा रहे हैं यह और भी दो करण अरे कम से कम नम्रा में क्या जगे पर है क्या है यह तो जानना सीको लोगों को गुम्रा करने के लिए जंगल में गाओगे बोलोगे इधर लैबरी यह इधर नहीं है यह 65 पाइल फांडेशन हो पैसा है उसका खरचा पशेशी लाक रुप्या हो चिका है यह 77 मीटर नीचे इसी तमाम अप्डेश्व जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें मुंबई टीवी मैं अफजल शेक फिर हाजिर हुआ एक ने निउस के साथ